देखो अरविन, अपनी बीवी का पासपोर्ट उसे वापस दे दो चार घंटों में उसकी फ्लाइट है, तुम जानते हो ना, वो कितने औरजेंट काम से जा रही है मेडम सार, उसके काम के चक्कर में मैं किसी काम का ने ले जाऊँगा यह बाहर जाके इसका काम करती है, और बच्चे, बच्चे मेरा काम तमाम कर देते हैं गाजब आदमी हो यार, तुम गाजब आदमी हो है, अरे बच्चा तो भगवान का रूप होता है सब यार आपके घर में भगवान है, बच्चे है क्या पहे, मर्दे अभी हम भुआ रहे हैं अपना सादी का उमर हो गया है, बत्तिस का कमर हो गया है अब तो बस इतना ही ख्याल है कि हम सी कमर को पकड़ कर हमारे बाइक के पिशे कोई बैठे और जब बाइक कोम रुप सैसे तेज चला है न तो हमारे कमर को भीच कर बोले कि चिता चतुरवेदी हो ले धीरे धीरे चलाओ, हम लोग मंदिर जा रहे हैं चिता चतुरवेदी सॉरी मेडम सर्व अरविंद, अपनी बीवी का पासपोर्ट उसे वापस दोगे या नहीं? नहीं, हम पासपोर्ट नहीं देंगे, मतलम नहीं देंगे सॉरी मेडम चीक है ठीक है, तुम हमें पासपोर्ट वापस नहीं दोगे, लेकिन करिश्मा सिंग को तो जरूर दोगे मेडम, उनको तो हम पधा ही देंगे हम जानते हैं इनका ट्रांसफर कुछ दिनों के लिए जैनकी पुरम थाने में हो गया है तुम्हें गलत वैम ही हो गई जरा पीछे मुड़ कर देखू अमा तुम कुछ इतना कहा जा रहा न उतना कल लो वणना अगर हम करवाने पर आगए न तो मुझे कोई बात निकलेगी दरोगा जी देखे तो बहुत मगर तुम साना देखा अरे वापती यह तो बहुत मालेगी मेडम गलती हो गई माफ कर दीजे मेडम जी यह रख दीजे पासपोर्ट मैं मैं चला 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 संत जी देखा माणम सथ मेरा आइडिए काम कर गया तो क्या कुछ़ भी नहीं संतजी लेकिनि करिष्मा मेडम का यव दायोग अपके फेले होना में का रिकरड करिभी मुझे करिश्मा माइनम की डालोग्स बहुत ही अच्छे लगते हैं तो एक बार वो एक मुझरिम को डांटी थी तब मेने रिकॉर्ड कर लिगा वैसे एक बात तो है करिश्मा सिंग की सिर्फ एक आवाज ही काफी है मुझरिमों को डराने के लिए कुछ गण कैसे सहीं जो वही सौलव कर सकती है लिकिन प्रोब्ल्म यहिए कि वो कही बार गुस्से में कुछ जादा ही बहह जाती है बहुत जादा तुफ हो जाती है तो अस वाट उन्हीं से बचाना परता है लिकिन मिस तो बहुत करता है मुझरह एक पेर पर बगुला बना के खड़ा कर दिया है, सब लोग हम पर हस रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है कि थाने में या मेले में एक मिनिट रुके, आप दुनिये हैं, यही साइड में रुप जए हम आते हैं दो मिनिट में जाएए अरे पुषपाजी आईए आईए यह क्या हाल बनाए हुआ है आपका कुछ मत पूछिए पुषपाजी ठीके नहीं पूछते हैं पुषपाजी थोड़ा बहुत पूछ लेना चाहिए ना देखिये पुषपाजी हमको पता है आप दिल से बहुत अच्छी है बहुत क हमारा एक काम कर दीजी ना हाँ आप बस बोलके तो देखिये हम यू मना कर देंगे देखिये पुषपाजी पुषपाजी पुलिस का प्रम होता है जनता की मदद करना तो कर लीजे खुद की मदद तैरुपाजी पुषपाजी देखिये करिश्मा मेडम आपकी बहु है ना आग्याकारी बहु हैं, आपका कहना कभी नी टालती है, हमको पता है पुश्पाजी उनसे करकर हमारा सज्जा माफ करा दीजी नहाँ खुल? कौन है? तेरी माशाय फूल कांटे खेल के हो गया और तो काम कल ले? यह हमारा नहीं है मेडम, लगता है किसी मजनूने अपनी लेला के लिखा होगा और देखिये, लाल गुलाब भी फेक तर गया है उसने फेका, तुमने उठा लिया तुम अपना दिमाग दरिया में भाकर आयो गया अब क्या यह खट पढ़के इस पे किताब चापने का हराद है आपका? किताब तो नहीं चापना है मेडम लेकिन इसमेना दो लाइन लिखिए बड़ी प्यारी आपके हैं तो सुना दे आपको अब तुमने ठानी लिया है कि तुम हमारा वक्त बरबाद करोगे तो फिर कल लो अच्छे से हड़े रही है अले पुष्पाजी हड़े रही है पुष्पाजी चुनिये तो हड़े पुष्पाजी हम भी देखते हैं कब तक आप ऐसे कर सकती है कब तक करिश्मा मैडम इस थाने में टिकती है अब तो आप उनकी जल से जल बिनाई समहरों में भाग लेने कि तक तयारी कर लीजिए अर्ज किया है तुझे महबबत करना नहीं आता मुझे महबबत के सिवा कुछ नहीं आता तुझे महबबत करना नहीं आता मुझे महबबत के सिवा कुछ नहीं आता जिन्दगी गुजारने के सिर्फ दो ही तरीके हैं एक तुझे नहीं आता और एक मुझे नहीं आता कैसा लगा मेडम बताईए जानकी पुरम के मजनुओं के लिए ना मार पस भालतू टाइम नहीं है उनसे बाद में रिपतेंगे अरे पुषपा जी जहीं मेडम जहिंद यहां आप कैसे आना हुआ हाँ आज भी आप हमारा टिफिन लेकर आई इसलिए आपका टिफिन लेकर आये हो यह लीजे और यह क्या चल रहे है रोज रोज आपका हाँ खुद का टिफिन डेकर नहीं ला सकती है कोई बात नहीं पुष बड़ें के क्या देख रहे हैं भार जा की देखिए चंपक एक टांग पर खड़ा की नहीं खड़ा हम टिफिन लाते हैं बशबाजी आते हम अरे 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 यह क्या हो गया हाँ यह जो बगवाने नजर दी है ना वो सिर्फ किसी पर गड़ाने के लिए नहीं दी है उसका सही इस्तमाल भी क्लिया को रवर नहीं ऐसे ही बार-बार अपने मूं के बल गिरते रहोगे समझ गये ना अयå नहीं रेंगा जरी ङह बढ़ाओ है यह ने पुरी वर्दी गंदी होगे यह ना पुलिस की नियत और पुलिस की और मुर्श की रदी कर लेंगे अझाई घड़運स कर लेंगे हम कर लेंगे ऊब्या चहरा चहरे पर भी धूल जम गई है अब यह साफ करना पड़ेगा है न पुष्पा जी, क्या कर रहे हैं, हम कर लेंगे ना खुदी पुष्पा जी, आप कटेशन, तो हम जाएं, नहीं, बैठिये, चाय पीके जाएं वैसे मन तो है, हमारा चाय पीने का, मगर कौन लाके देगा, यहां आप ही को सारा काम करना पड़ता है, आप ही को जाना पड़ेगा चाय बोलने के लिए फिर आप ही लेकर आएंगे रहने तीचे ने, ने, हमें सिंग्री, आराम से पुष्पा जी हमें ना जरा फ्रेश होना है महिलाओं के लिए शोचाले होई है ना, अंदर जाके बाहर हाँ, सबका एक ही है बुष्पाजी क्या? हाँ सबके लिए एक ही शोचाले है ओहो, वहाँ हमारे महिलापुलिस्ताने में देखिए मतलब यार देना आपको महिलाओं के लिए कि इतना साफ सुत्रा एकदम चमचमाता हुआ शोचाले हुआ करता है जब इतना ही चौकस चला ना, आपका महिलापुलिस्ताना तो यहाँ क्या लेने आई है लेने कहाँ, हम तो आपका टिफिन देने आय थे देदिया, आप जाइए अपना थाना और आम अपने थाने बे काम करेंगे हाँ, हाँ, आप सिर्फ अपना थाना ही समालेजी अपने सास के बारे में बिलकुल मत सोचे कि वहां हमारी सास अकेली है, कौन समालेगा उसे बस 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 अपनी बारे में सोचिया देख लिया आपने, Shivji, हनुमान जी है, हनुमान जी, हमारी पफुर्णपाने को कुछ पड़ी नहीं, हमारे, हम जा रहे हैं, आप जाए, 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 समें पे खाना खा लेजी, आप भी, इस कंप्यूटर के साथ जादा दिन एक थाने में हमारी बहुरानी का रहना बहुत बड़ी परिशानी खड़ी कर सकता है कुछ तो करना पड़ेगा हमें मेडम? मेडम जब हो गया मेडम? का हुआ? मेडम का हुआ कि? नमा कंटा पड़ेगा आपकी बाइक चोरी हो गई है का? जी मेडम आपकी बाइक चोरी हो गई दिन दाड़े उभी थाने के बाहर से मेडम आपकी बाइक तो ऐसे गाय भूई जैसे गधे के सर से सिंग कहां थे आप? मेडम कहां जाएंगे? एक टांग तो आपने हवा में रखवा दिया था सौचाले तो जा नहीं सकते थे और कहां जाएंगे हम पता ही? हमारा बाइक तुमारी आपके सामने से चोड़ी हो गया और तुम उंदिया रहे थे हाँ है? हाँ मेडम एक टांग पे खड़े थे हवा में इतनी गर्मी में इतना ठग गए थे कि कब हम सोगा एक टांग पे हम को भी नहीं पता चले इनके गले में स्लेट डालो किया हाँ पहले पूरा बात तो सुन लो इनके गले में स्लेट डालो और लिखो जब जब ये ड्यूटी पर होंगे और इनको पनिश्मेंट मिला होगा तो ये सोएंगे नहीं एक तांग पर जा की खड़े हो जएए मैडम अकता रसका एक मिनट मेडम बाहर मत खड़ा कराईए खड़े खड़े धूपने सलफी देदे के ठक चुके आप तो हम यहीं खड़े हो जाते हम से लेट भी खुद से लिख लिखे लिए मैडम हम यहीं हो जाते में जाएए Head Constable Rajbeer. जी. शहर में जितना भी छोड चक्के मावाली घूम रहे हैं, सब को जा के दबोचू. पुरे शहर में कर्फ्यू लागा दो. और जो तुमसे दो चार पांच करे ना, उसकी लंका लगा दे ना माई के माई. समझ गए? बात तो एकदम सही है मेडम, लेकिन एक बाइक के लिए इतना भावाल खडा करना सही होगा? Hmmmm. क्या हूं? करिश्मा सिंह का बाइक चोरी हुआ है. उन्होंने सिरफ हमारे बाइक पढ़ा का नहीं डाला है, उमारी जान पढ़ा का डाला है. जहां कई भी यह बाइक चोर हमको मिल जाएगा ना ऐसा रॉकेट बनाएंगी कि जमीन पर तिखाई नहीं देगा वो. एक बात कान खोड़के सब सुन लो यहांपे. हमारा बाइक चोरी हुआ है, यह बात थाने से भार नहीं जाना चाहिए. अबना मैया कसम सब को हवाला के अंदर ले जाके ऐसा कुटा ही करेंगे ना कि सबका सिरफ चीक भार आएगा. नहीं चाहते हम यह बात किसी को पता चले नहीं तो लोग कहेंगे. बड़ा फनने खान बनके घूम दिये, अपना बाइक नी बचा पाई हमको क्या बचाएगी. समझ रहे सपात को, कितने भी चोरों के तीसमार खा घूमरों को हमारे सामने लेकर आएगे. जिसने भी हमारा बाइक चुराया ना महिया कसम, उसका साइलेंसर उखाड देंगे हम. पैठी, क्या हुआ आपको? पहताना, पैठी, पैठी, आएए पैठी, पैठी, पैठी. अच्छा, ठीक हम रहाएए. पैठी, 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 पैठी. पैठी, क्या हुआ जाए? अमरे तभी ठीक नहीं. मैडम सर को बुला. तो मैडम सर बिचारी क्या करेंगे? इस डोक्टर को बुलाना पड़े का, पुषपाजी? मैडम सर को बुला, हमें मैडम सर के सब बात करनी है. पुषपाजी? मैडम सर. जय हीं मैडम सर. जय हिन्द, जय हिन्द. मैडम सर. जय हिन्द, बैठी है? मैडम सर. बताय के मैडम सर पुछ है. मडम सर. आपको मता, हम देखे, हम सीदा असमता सेरे, आरेए हमारो दील दील जो आए ना दिल भुत घपरार आए हूं नामे नेर निदार रहा है, मैम सेरे पूष फूष मजीर थी स्वाद और सुगन तो हा रहा है ना हैं? हैं? हाहा ना ना रहा है, ना ना रहा है पर कल तक तो अप्षिल थी अचानक से रात भर में आपको कौन सी बीमारी लग गगी अब हमको सद्मा लगाए मैडम सर अब किस चीज का सद्मा करिष्मा सिंग्पा अब पुष्मजी अप्लीज रोना बंद करिये इसमें सद्मा लगने की क्या बात है पुष्मजी मैडम सर दॉक्तर कह रहे थे कि करिष्मजी के दूसरे थाने जाने का हमारे दिल को बहुत गहरा सद्मा लगा है और ये सद्मा तभी ठीक हो सकता है जब वो पापको सिहां आएंगे मामला तो बहुत संगीन लग रहा है पता लगाना पड़ेगा पुष्मजी ज़र अपना हाथ दिखाएंगे प्लीज क्यों क्यों मैडम सर आप हमारा भविश दिखना चाहती है नहीं वर्तमार आथ दीजी लेफ्ट हैंड पुष्मजी क्या हो गया ही आपके साथ जैसा कि हमें शक था बिलकुल वही बात है कुछ नहीं आपको पुष्मजी आप सब सिर्फ नाटक कर रही है नकली पुष्मजी पुलिस हो के फ्रॉड हाँ बिलकुल मैडम सर मैडम सर आप जरा यहाएंगे हाँ दिखिये हम ना कि हम नाटक ने कर रहे थे हमें चिंता हो रहे है करिश्मा मैडम की हाँ उनका जो थाना है न उस थाने में सिर्फ पुरुश है परिशान हो गई वो उन सब से पुष्मजी आपको गलत फेमी हो रही है कोई गलत फेमी नहीं है मैडम सर करिश्मा जी इतनी परेशान हो गई है ना कि उन्होंने कॉंस्टेबल को सजा के तौर बे थाने के बाहर ड्रम पे खड़ा किया था हाँ क्या वू कितनी जिद्धि हैं आप जानती है। वो जिद्पकडकर बैठिए कि वो थाना अपने तरीके से ही चलाएंगी। अब इसी जिद्ध की वजसे, वो अपने सारी परेशानी हमसे चुपानी लगेंगी। और इसी जिद्ध की वजसे, घर पर भी वो आज के ले इतनी चिड जिचिडी हो गई है ना कि सारा गुस्ता हमारे बेचारी गरिब लल्ला पे उतारती है माडम से, हम आपसे नीजी दरख्वास करते हैं कुछ भी करके आप करिश्मा जी को यहाँ वापस बुला लिए चाहिए अरे हो गया तुम दोनों का कुछ पाजी, देखिए हमारी बात सुनी हम पुलीस में हैं पुलीस में होने के नाते कुछ कायदे कानून होते हैं कुछ प्रोटोकॉल्स होते हैं और उनी प्रोटोकॉल्स के तहेत करिश्मा सिंग को वहाँ ट्रांसफर किया गया है अब अम उन प्रोटोकॉल्स के अगेंस तो नहीं जा सकते ना देखिए, कुछ ही दिनों की बात है, करिश्मा सिंग है रेंडल कर लेंगी, वह बहुत ही रिस्पॉंसिबल पुलीस ओफिसर है वो ठीक है, ठीक है, ठीक है, रिलाक्स कुछ दिनों में वह वापस आजाएंगे लास्ट बार पूछ रहे हमारा बाई किसने चुराया, बता दो बता दो भाई नहीं बताएंगे, ठीक है अब आपकी बाल्टियों में पानी भरा जाएगा जैसे जैसे पानी भरेगा, बाल्टी होगी भारी जैसे ही बाल्टी भारी होगी, तुम सब के दातों को ले कर जमीन पर आएगी जवानी में पोपले वने, बिना दात के घूमना फिर अरे बता दो भाई, बहुत पश्टा होगे बाद में नहीं बताएंगे सिंग जी, पानी डालिए आने जो तातों पे बचाएंगे अरे क्या हुं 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 करे, बता दो ना जल्दी से अमा बता दो सिंग जी, रहने दीचे छोड दीचे इन सब को इने कुछ नहीं बता है एकसाद सब को छोड़ दे मेडम हांजी सब लोगों को छोड़ दीचे दीचे मुला कर दो तुकिए रोकिए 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 रोगिए इतना चीक है पीछे और भी लोगें उनने भी दे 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 ले कोई भी ख़बर हो हमें सूच ना देना मुझ तुरंद पोच जाएंगे क्योंकि हम आस पास ये करिश्मा सिंग मैडम सर जहांद मैडम सर जहांद, आप यहां क्या कर रेँ वक निया त QUE वो हमें पता चला है अपने जरुरत मंदों के लिए खाना रखवाया है तो हमने सुचा है कि हम भी थोड़ा शरम दान कर ले हैं अच्छा जी बहुत अच्छी बात है वैसे भी आपके साथ की जरुरत तो हमेशा ही रहती है और जब सब साथ होते हैं तो टीम की ताकत बढ़ जाती है ताकत की आपको का जरुरत है माडम सेर आप तो जजबाद से ही काम चला लेती है वैसे ये लोगों की सेवा करके आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं माडम सुचा तो अच्छा काम करी रहें, Karishma Singh, लेकिन सबसे अच्छा काम तो आप ने किया है. क्या है ये? ये सजा है, Madam Sir. अनुशासन का पालन ना करने की सजा, त्यूटी पर सूने की सजा, थाने को अपना घर समच ले की सजा, अच्छा? Madam Ji, तब पान लिया हूँ. हाँ, हाजाइए, हम ये दिदी. Karishma Singh, आप भी तो कभी रूल्स फॉलो नहीं करती, हम तो आपको ड्रम पर नहीं चड़ा देते. Madam Sir, आप हमारी तुलनास कॉंस्टेबल से कर रहे हैं, जिस अपने काम का सूथ तक नहीं बता है. हम जानते हैं हमारा तरीका, हलाग है, हम थोड़े सक्त हैं, लेकिन हम जो काम करते हैं, Madam Sir, इमान दारी के साथ करते हैं, और हमेशा करते रहेंगे. बात इमान दाल लिजे ना. बिनो जी, वहां रखिए. Madam Sir, हम देते हैं. Karishma Singh, आप हमारी बात समझे. अब आप एक थाना इंचार्ज हैं, पूरे थाने की जिम्मिदारी आप पर हैं, और थाना किसी एक के भौकाल से कभी नहीं चलता, उसे लगता है, टीम एफ़र्ट. Madam Sir, हम चाहते हैं कि हमारा टीम हमारे एकदम साथ चले, पर वह हमारे साथ चलने को तयार नहीं है, तो पिर हमें अपनाना पढ़ता है ये रास्ता. आई है हमारे साथ. करिश्मा सिंग तजूर्बा कहता है हमारा कि लोग पुसी पेड के नीचे जाकर खड़े होते हैं, जो चाहाओ देता है. और चाहाओ देने के लिए एक पेड को अपनी टहनिया और अपनी शाखाएं जोकानी पड़ती है, पहलानी पड़ती है. I hope आप हमारी बात समझ रहे होंगी क्योंकि as a senior हम आपको बस यही सला दे सकते हैं. सला देने के लिए बहुत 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 थन्यवाद माडम सर पर हमारा काम च्हाओ देना नहीं, कानून की हिफाज़त करना है. Karishma Singh, हम पुलीस officers हैं और पुलीस का काम लोगों को डराना धमकाना नहीं, लोगों में अमन और चैन बना एक, एक, माडम सर, माडम सर, कॉल. हलो? हाँ, हाँ, पॉच रहे हैं, पंदर मिन में पॉच रहे हैं, ठीक है. वो न्यूस वालों का कॉल था, हमारा काम करने का अंदास देखकर और ताबड तुड़ इंसाफ देखकर ना, वो लोग तो काफी प्रभावित हो गए हैं. इसलिए लाइव इंट्रिव्य के लिए बुला रहे हैं. अब अभी निकलते हैं हम संतु, पुषपा जी और चीते को भी हमारा इंट्रिव्य आप दिखाईएगा. जये माडम सा, जये. वक्त हो गया है करिश्मा जी से सीधे और तिखे सवाल पूछने का. आपको बहुत सारी शुबकामना हैं. आप जानकी पूरम थाना के इंचार्ज जो बन गए. पूरे जानकी पूरम में आपके नाम और काम के चर्चे हो रहे हैं. धन्यवाद. तो क्या यही नाम के कारण आप जो घटना हुई है, उसे चुपाना चाहते हैं? करिश्मा जी, वो क्या है नाप कितनी भी कोशिश कर लो, पर हमारे चैनल से आप कभी भी कुछ भी छुपा नहीं पाओगे. हाँ तो करिश्मा जी हमारे दर्शक जानना चाहते हैं कि करिश्मा जी के ठाने के बाहर से उनकी ही बाइक जूरी हुई है. माडम सर, कल रात ही करिश्मा जी ने कहा कि उनकी बाइक मरम मत के लिए दी है. अगर हुई है तो क्या आप और आपकी पुलीस चोर को ढून पाई है? देखे, ऐसे में सवाल ये है कि पुलीस खुद सुरक्षित नहीं है तो जनता को सुरक्षित कैसे रख सकती है? करिश्मा जी कुछ बोलिये ना? करिश्मा जी क कि यह झाल सकती है करिश्मा जी कुछ उलकी यह तो।